मनेंद्रगर वनमंडल के वहरासी वन परिछेतर के रमदहा जल प्रताप में चल रहे कई करोड के विकासकारे पर ब्रस्टाचार का भेट चड़ी है आपको बता दे कि पूरा मामला MCB जुले के विकासखंड भरतपुर बनास नदी में रमदहा जल प्रता परेटक स्थल पर कई करोड की लागत से सौंदरी करण का कारे काफी दिनों से चल रहा है जिसमें कई भवन सेड सीसी सड़क निर्माण कारे कराया जा रहा है जिसमें सीसी सड़क निर्माण कारे एवं कई भवन निर्माण का कारे चल रहा है परन्तु मानक का माप डंडों के आधार पर एक भी निर्माण कारे नहीं कराया जा रहा है सभी कार गुणवत्ता विहिन कराया जा रहे हैं और वहाँ पर कोई जिम्मेदार अधिकारी करमचारी मौजूद नहीं रहते हैं। कॉंटेक्टर के द्वारा गाउं के नामालिक बच्चियों से मजदूरी का काम कराया जाता है। वही मजदूरों से मन माने ढंग से कार कराया जाते हैं। जिसका बुर्वत्ता देखने से ही पता चल पाएगी। जिसका बच्चियों से दलाई किया गया। इसमें आपका क्या कहना है। तो हमारा तो कहना है कि नियम से बनना चाहिए। क्योंकि यह हमारे यहां का विकास है। ताकि मजबूतिकार बार हो जाहिए। सब दिन थोड़ी बनेगा या भी एकदार न बनेगा। तो हमारा कहना है नियम से बनना चाहिए। और नियम से तराई होना चाहिए। ताकि मजबूति रहे और नियम से सिर्मिट हर चीज मटेरियल डलना चाहिए। और रम्दहा इस थल ये देवी देवता के है। उपर संकर जी हैं, बजरंग बली हैं। और सारे यहां देवी देवता हैं। सुरक्षित यहां रहना चाहिए। और हमारा इही कहना है। और एक्ठो मंदिर भी होना चाहिए। क्योंकि यहां आते हैं, मंदिर अभी धंग से नहीं बना हुआ है, जब कि एतना सासन ने खर्च किया है, तो एक्ठो मंदिर भी होना चाहिए, ताकि कोई लोग आए तो देखाएं, दर्शन हर चीज पाऊंए हैं. जब क्या नाम है भी आपका है? मेरा नाम तो सेव परसाद है. यह कहां के रहने वाले हैं? बेनिपुरा. यह जो सिसी स्रक निर्मार कार्या हुराया है रम्दाह जल परपात में, यह किस मत से और कौन भी भाग बनवा रहा है? यह बनवा रहा है जंगल भी भाग ठेके दार ल ले वाला है ठेका और तो आपको लगता है कि यह दो करोड का रोड बन रहा है? बन रहा है लेकिन दो करोड का भी खर्च थोड़ी दिख रहा है? नहीं दिख रहा है. दो करोड जैसे मतलब आप कहना है कि काम भी सही नहीं है? काम भी सही नहीं है. अच्छे अच्छे अच् प्राते दर्बर न्यूज के लिए 36 गर से निलेश दिवारी की रुपोर्ट